हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे, अगर आप भी अपना कंप्यूटर ऑन कर रहे हो पर ये ऑन तो हो रहा है, मेरा कंप्यूटर ऑन है, आप देख सकते हैं पंखा चल रहा है, पर इसमें स्क्रीन नहीं आ रही। ये मेरा चालू है, डिस्प्ले मेरा ऑन है, मैं आपको चेक कराता हूँ। यहाँ पे इसकी लाइट साइज आपको दिखाई दे रही होगी, देख सकते हो डिस्प्ले मेरा ऑन है, पर इसमें यहाँ पे लाइट नहीं आ रही डिस्प्ले मेरे। मेरा कंप्यूटर भी चालू है, तो इसे ठीक कैसे करें आइए जानते हैं। देखिए कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, चेक करिए। सबसे पहले चेक करिए कि सही से लाइट मिल रही है कि नहीं मिल रही है, लाइट कम तो नहीं आ रही है। अगर आप यूपी से हैं या किसी गांव एरिया से हैं तो वहाँ पे लाइट कम आती है, सौ वोल्टेज डेढ़ सौ वोल्टेज आता है, जिसकी वजह से ये नहीं चल पाता है। तो अपना लाइट चेक करिए पूरा वोल्टेज आ रहा है कि नहीं। दूसरी चीज़ है पावर केबल निकाल के सही से लगाइए। पावर केबल आप देख सकते हैं, ये पावर केबल सही से लगाइए, और ये वीजीए केबल है, आपके में शायद एचडीएमआई केबल होगी, सही से लगाइए, दोबारा निकाल के साफ करके अच्छे से लगाइए। पर मेरे कंप्यूटर में क्या दिक्कत है, मेरे कंप्यूटर के रैम ढीली हो गई है, शायद आपके साथ भी यही हुआ हो। देख सकते हो यहाँ पे रैम है, ये वाली रैम है, ये आपकी थोड़ी बड़ी होगी या हो सकती है अलग साइज की होगी, या आपकी ढीली हो गई होगी। तो आपको क्या करना है, देखिए अगर आप कंप्यूटर के जानकार हैं तो ही ये काम करिएगा, वरना मत करिएगा, वरना आप थोड़ा बहुत अगर दिक्कत कर दोगे तो कंप्यूटर ख़राब हो सकता है। तो यहाँ पे मैं इसे निकालता हूँ, सबसे पहले कंप्यूटर बंद कर लेता हूँ, मैं अपना इसका वायर निकाल देता हूँ। कंप्यूटर बंद करके ही ये काम करिएगा। वायर मैंने लगा दी है पर चालू नहीं करा है अभी। ये मेरी रैम है, मैं इसे निकालता हूँ, यहाँ से खोलिएगा, देख सकते हैं यहाँ पे एक ऑप्शन है, इसे खोलिएगा, ऐसे करके बंद होता है ये, ऐसे करके, और यहाँ से खोलिएगा, दो साइड से खोलिएगा, यहाँ पे दो साइड हैं, और इसे निकालिए। इसे देख सकते हो थोड़े आपकी बड़ी होगी, चौड़ी होगी, इसे कपड़े से साफ कर लीजिए। तो इसे कपड़े से साफ कर लीजिए, थोड़े जो उसके किनारे हैं ये वाले साफ कर लीजिए, गीले कपड़े से साफ मत करिएगा, बता दो पहले।
तो मैंने आपको।
इसको साफ कर लिया है, तो देख सकते हो यहाँ पे साफ कर लिया है। इसके बाद आपको इसे दोबारा लगा देना है। देखिए इसमें खांचा बना हुआ है, ऐसे इसमें भी खांचा बना है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इसे ऐसे लगाते हैं हम, ध्यान रखिएगा कैसे निकाल लिए तो कैसे लगाते हैं देख लीजिएगा। ऐसे करके लगाते हैं, दबाते हैं इसको हम, और इसके जो ये बंद कर देते हैं, जो ये क्लिप है बंद कर देते हैं, यहाँ से ही बंद कर देते हैं। कर दिया है मैंने। अगर आप इसको प्रेस करोगे तो भी अपना बंद हो जाते हैं कभी-कभी, और अगर ये हल्के से बंद ना हो तो ज़्यादा प्रेस ना करें, वरना रैम टूट सकती है। फिर मैं चालू करता हूँ इसको, मेरा बटन यहाँ पर है, तो मेरा जो फ़ैन है ये सीपीयू चालू हो चुका है। थोड़ा सा वेट करते हैं और थोड़ा सा वेट करते हैं, देखते हैं कि डिस्प्ले आती नहीं, देख सकते हो डिस्प्ले आ चुकी है। तो यहाँ पे एंटर करते हैं हम इससे, तो आप देख सकते हैं हमारा कंप्यूटर अच्छे से चालू हो चुका है, कोई दिक्कत नहीं हुई। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में।